अस्सलाम वालेकुम। तो इस वीडियो में आपके बताने जा रहा हूँ Punjab Public Service Commission की कंप्लीट जो प्रोसीजर होता है, कंप्लीट ओवरव्यू इस वीडियो में आपको बताया जा हर चीज़ के बारे में जो Punjab Public Service Commission के थ्रू ऑफर की जाती है। फॉर एग्जांपल अगर आपने अप्लाई करनी है, ठीक है जी, अपकमिंग जॉब्स की डिटेल चेक करनी है, रोल नंबर स्लिप डाउनलोड करना है, इंटरव्यू call letter डाउनलोड करना है, एडमिशन लेटर डाउनलोड करना है, या आपने कोई रिज़ल्ट चेक करना है, या आप अपने कोई रिज़ल्ट की रीवेरिफिकेशन कराना चाहते हैं या रिज़ल्ट चेक करना चाहते हैं, या आप एप्लीकेशन सबमिट कर देते हैं उसकी आप एडिटिंग करना चाहते हैं तो वो किस तरह करेंगे, या आप ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट किस तरह चाहेंगे, तो आपको इस वीडियो में तमाम तर चीज़ें complete overview Punjab Public Service Commission का दिया जाए। फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करना है, आपने कोई भी ब्राउज़र ओपन करना है, वहाँ पे लिखना है Punjab Public Service Commission, simply PPSC, आपने इसको इंटर दबा देना है। तो जैसे आप इसको इंटर दबाएंगे तो यहाँ पे इसकी फर्स्ट वेबसाइट है, ठीक है जी, यहाँ पे अगर इस पे आपने क्लिक करना है ये वाली, ठीक है जी, सिंपली आप इस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपने इस पे क्लिक करेंगे तो इसकी जो मेन वेबसाइट होगी यहाँ पे ओपन हो जाएगी। अगर मैं इसकी बात चलता बात करूँ अपकमिंग जॉब्स की, जो इसकी जॉब्स की डिटेल आप चेक करना चाहते हैं कि इसकी अपकमिंग जॉब्स कौन कौन सी होंगी, तो यहाँ पे जी थोड़ा सा आप अगर नीचे स्क्रॉल करें तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है अपकमिंग जॉब्स का, ये वाला। इस पोर्शन पे आप तमाम अपकमिंग जॉब्स जो भी PPSC के थ्रू आपको ऑफर की जाएंगी आने वाले दिनों में, जो पोस्ट की डिटेल होगी, जो जो सीट्स होंगी यहाँ पे आपको मिल जाएंगी। वो किस तरह आपने क्लिक करना है, सिंपली आपने अपकमिंग जॉब्स पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे तमाम तर जो पोस्ट ऑफर की जाएंगी यहाँ पे मिल जाएंगी। मिसाल के तौर पर ये देंगे जी पोस्ट नेम, ठीक है जी, डिपार्टमेंट कौन सा ऑफर कर रहा है और इसकी नंबर ऑफ पोस्ट कितनी है, 168। मतलब कि यहाँ पे आपको पोस्ट नेम मिल जाता है, डिपार्टमेंट कौन सा ऑफर कर रहा है वो भी मिल जाता है, और कितनी नंबर ऑफ पोस्ट्स होंगी जो PPSC आने वाले दिनों में आपको देगा, जो सीट्स वगैरह वैकेंट होंगी, तो आप इस जगह पे आके तमाम तर चीज़ें पोस्ट वगैरह इस जगह पे आके देख सकते हैं। अब नीचे स्क्रॉल करते जाएं तो यहाँ पे देखिए जी इसकी अपडेट जो हुई है अपकमिंग जॉब की वो हुई है उनतीस फरवरी 2024, ठीक है जी। इसमें कम काफ़ी सारी सीट्स हैं, पुलिस डिपार्टमेंट की है, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की है, ठीक है, पुलिस डिपार्टमेंट में, उसके अलावा कॉर्पोरल की है, ठीक है जी, उसके अलावा मेडिकल डिपार्टमेंट की भी है पड़ी, इसके अलावा आपके पास डिजास्टर मैनेजमेंट होगी, ठीक है जी, पंजाब सर्विस ट्राइब्यूनल हो गया। तो इस पोर्शन में कोई भी अपकमिंग जॉब्स आप अगर देखना चाहते हो तो यहाँ पे इस जगह पे आप देख सकते हैं। इसके बाद अगर हम जाते हैं बैक स्पेस, तो आपने बैक स्पेस पे आना, ठीक है जी, यहाँ होम पे हम क्लिक कर देते हैं। तो जैसे अब अब हम होम पे आते हैं तो जो पोस्ट अभी चल रही होंगी, जो जॉब्स न्यू अपडेट्स आई होंगी, अगर उसका आप एडवर्टाइजमेंट रीड आउट करना चाहेंगे तो यहाँ पे देखें जी दिखा हुआ मिलता है आपको एड जॉब्स का ऑप्शन। तो यहाँ पे जो भी न्यू एडवर्टाइजमेंट होंगी यहाँ पे आपको तमाम तरह एडवर्टाइजमेंट यहाँ पे मिल जाएंगे। अगर आप इसको रीड करना चाहते हैं तो सिंपली क्या करना है आपने, मिसाल के तौर पर इसका जो एडवर्टाइजमेंट नंबर सेवन है आप इसको पढ़ना चाहते हैं सिंपली इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इसका पीडीएफ फॉर्म में जो एक अलग ब्राउज़र में ओपन हो जाएगा, ठीक है जी। अब मैं मिसाल के तौर पर इस पोस्ट के बारे में बताऊं जो कि अभी चल रही हैं, ठीक है जी, जो कि न्यू लेटेस्ट इसका जो है ना वो एडवर्टाइजमेंट है, ठीक है जी। अगर आप इसको पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए जी, इसकी जो पोस्ट है मिसाल के तौर पे इसकी जो पोस्ट है जी Intelligence Officer की जॉब्स है, ठीक है जी। इसके अलावा इसमें क्या क्या रिक्वायरमेंट अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहें, आपके पास होनी चाहिए ग्रेजुएशन, मीन के बीए, बीएससी या फोर इयर्स आपका प्रोग्राम होना चाहिए, उसमें आप अप्लाई करेंगे तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। और जो आपकी डिग्री होनी चाहिए मैक्सिमम सेकंड डिवीजन में होनी चाहिए, ठीक है जी। उसके अलावा आपके पास बेसिक नॉलेज होना चाहिए कंप्यूटर का। इसमें क्या ये पोस्ट है Intelligence Officer की, ये इसकी रिक्वायरमेंट्स हैं। और उसके बाद ये आ जाता है एज, कि इसकी एज क्या होगी। मेल के लिए जो मैक्सिमम एज है वो है फोर्टी ईयर्स, उसके अलावा फीमेल्स के लिए जो एज है वो है फोर्टी थ्री ईयर्स। मतलब कि मेल जिनकी उम्र फोर्टी से कम है वो अगर इस पोस्ट पे अप्लाई करना चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं। फीमेल की अगर फोर्टी थ्री से कम है तो वो भी फोर्टी थ्री तक भी आप अप्लाई करना चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद इसमें जो आ जाता है जेंडर और डोमिसाइल, मतलब कि किस जगह पे उनकी पोस्टिंग होगी। उनकी जो पोस्टिंग होगी पंजाब के किसी भी जगह पे हो सकती है। इसमें जो अप्लाई कर सकते हैं ऑल पंजाब डोमिसाइल वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें male and female even transgender भी इसमें अप्लाई करना चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद ये आ जाता है आपके पास सिलेबस। टेस्ट जब होगा उसका सिलेबस क्या होगा, वो यहाँ पे इसको आप आपको उन, उन्होंने सिलेबस भी दे दिया होता है। आपका जो जनरल एबिलिटी इंक्लूडिंग जो होगा टेस्ट 80% होगा, जिसमें जनरल नॉलेज हो गया, पाकिस्तान स्टडी होगी, ठीक है जी, इस्लामिक स्टडी होगी। उसके अलावा आपके पास नॉन जो मुस्लिम होंगे उनके लिए होगी एथिक्स। उसके अलावा जियोग्राफी हो गया, बेसिक मैथमेटिक्स होगी, इंग्लिश होगी, उर्दू होगी और एवरीडे साइंसेज होगी। उसके अलावा ट्वेंटी परसेंट आपका होगा बेसिक्स कंप्यूटर स्टडीज़ का। तो इसी तरह से कोई भी PPSC अपकमिंग जॉब्स की अगर एडवर्टाइजमेंट आप खुद से पढ़ना चाहते हैं तो सिंपली सेम इसी तरीके से आपने क्लिक करना है, यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट में आना है। इसी तरह से आप अगर थोड़ा सा हम नीचे स्क्रॉल करें तो यहाँ पे आपको सारी पोस्ट की डिटेल मिल जाएगी। यहाँ पे उनका सिलेबस सेम उसी तरह से जैसे कि मैंने आपको फर्स्ट में समझाया इसी तरह से उनकी डिटेल मिल जाती है आपको। उसके बाद इसकी जो इंस्ट्रक्शन होती है वो यहाँ पे आपको लास्ट में मिल जाती है। अगर आप इसकी इंस्ट्रक्शन पढ़ना चाहें तो वो भी इस जगह पे आपके पढ़ सकते हैं। मिसाल के तौर पे देखिए इसकी इंस्ट्रक्शन दी हुई है, यहाँ पे क्लोजिंग डेट है अठारह मार्च 2024, ठीक है जी, मतलब कि अठारह मार्च 2024 तक आप इसमें अप्लाई करना चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा इसकी एक्स्ट्रा जो इन्फॉर्मेशन अगर आप पढ़ना चाहें खुद से तो इसको भी आप यहाँ पे इसको पढ़ सकते हैं, ठीक है जी। इस ये हो गया जॉब्स की एडवर्टाइजमेंट, आपने किस तरह चेक करनी है, किस तरह इसको पढ़ना है। उसके बाद जी आ जाता है हमारे पास, अब बैक पे जाते हैं तो अब हम चेक करना चाहते हैं जी।
किसी पोस्ट का रिजल्ट कार्ड, कि हम अगर रिजल्ट कार्ड चेक करें, अगर हमारा रिजल्ट आ गया तो हम उसको किस तरह चेक करेंगे, ठीक है जी। यहाँ पे भी आपको result and eligibility scrutiny criteria मिल जाता है। यहाँ पे जैसे रिटर्न टेस्ट हो गया, फाइनल रिजल्ट हो गया, यहाँ पे आपको तमाम तर चीज़ें इधर भी मिल जाती हैं। अदरवाइज अगर आप अपने रिजल्ट की डीएमसी चेक करना चाहते हैं, डीएमसी, तो क्या करना है आपने, यहाँ पे डिटेल मार्क्स डीएमसी इस जगह पे आपने सिंपली क्लिक करना है। यहाँ पे डीएमसी इस पे क्लिक करेंगे तो इस पे क्लिक करने के बाद आप आपने सिंपली अब यहाँ पे क्या करना होता है, आप सिंगल पेपर डीएमसी चाहते हैं, सिंगल पेपर डीएमसी अगर आपका इंटरव्यू हो जाता है उसके बाद वाला चेक करना चाहते हैं, मल्टीपल पेपर डीएमसी चेक करना चाहते हैं या मल्टीपल डीएमसी आफ्टर पेपर चेक करना चाहते हैं। तो जो भी आपके रिलेटेड, मिसाल के तौर पर अगर आपका सिंगल टेस्ट हुआ तो, तो आपने सिंगल डीएमसी पे इस जगह पे क्लिक करना है, सिंपली सिंगल पेपर डीएमसी पे जो फर्स्ट नंबर पेपर दे के आते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ फॉर्म फिलअप करने पड़ते हैं। क्या करना होता है, फर्स्ट वन पे अपना सीएनआईसी नंबर लिखना है। जो भी किसी भी पोस्ट पे जो स्टूडेंट अप्लाई करेगा यहाँ पे वो अपना फर्स्ट ऑफ ऑल अपना सीएनआईसी नंबर लिखेगा, सेकंड वन पे लिखेगा वो अपना टोकन नंबर, एप्लीकेशन का टोकन नंबर। इन केस अगर आपको टोकन भूल गया तो यहाँ पे आके क्लिक here पे क्लिक करके आप अपना टोकन भी रीसेट कर सकते हैं, रिट्राइव कर सकते हैं। उसके बाद जी आपने चेक करना है कि पोस्ट किस पे आपने रिजल्ट कार्ड चेक करना है। जैसे कि अभी इसका रिजल्ट आया हुआ है स्टेनोग्राफर का, सिंपली स्टेनोग्राफ क्लिक करके आप चेक योर रिकॉर्ड पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको डीएमसी का रिजल्ट कार्ड मिल जाएगा, ठीक है जी। इसके बाद आपने क्या करना है, आ, उसके बाद ये हमारे पास आ जाता है जी कोई भी एप्लीकेशन जब आप सबमिट कर देते हैं, कोई गलती हो जाती है या मिस्टेक हो जाती है, उसको आप एडिट किस तरह करेंगे। एडिट करने के लिए आपने क्या करना है, सिंपली एडिट एप्लीकेशन पे क्लिक करके इंटर दबा देना, ठीक है जी। तो जैसे आप इसको इंटर दबाएंगे तो यहाँ पे आपको चार चीज़ें मिल जाती हैं जिसको आपने फिलअप करना है। यहाँ पे अपना सी एन ई सी नंबर लिखना है आपने, फिर आपने एप्लीकेशन नंबर लिखना है, उसके बाद आपने अपना टोकन नंबर, ठीक है जी। जब भी आप अप्लाई करते हैं, जब आपकी एप्लीकेशन सबमिट हो जाती है, सबमिट होने के फ़ौरन बाद आपके गिवन ईमेल पे और फ़ोन नंबर पे उनका एप्लीकेशन नंबर और टोकन नंबर आपको सेंड कर दिया जाता है, जिसको अगर आप एडिट करना चाहें तो इस्तेमाल कर सकते हैं, रिजल्ट कार्ड चेक करना चाहें तो भी इस्तेमाल कर सकते हैं, एडमिशन लेटर डाउनलोड करना है तब भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इंटरव्यू call letter डाउनलोड करना है तब भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है जी। यहाँ पे आपने सिंपली तीनों चीज़ें पुट करनी है। इन केस अगर आपको टोकन या एप्लीकेशन नंबर फिर भी भूल जाता है तो यहाँ पे आपने क्लिक करना है, यहाँ पे आपको एप्लीकेशन रिट्राइव का भी ऑप्शन मिल जाता है। उसके बाद आपने सिंपली चेक योर रिकॉर्ड पे क्लिक करना है, ठीक है जी। इस जगह पे प्रोसीड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका जो रिजल्ट होगा, जो एप्लीकेशन एडिट का ऑप्शन होगा, सारे पोर्शन यहाँ पे ओपन हो जाएंगे। जिस पोर्शन को भी आपने एडिट करना है सिंपली क्लिक करेंगे तो वहाँ से एडिट हो जाएगा। उसके बाद ये आ जाता है हमारे पास सेकंड वन।
प्रिंट एप्लीकेशन, मिसाल के तौर पर जब आपके पास आ जाता है जी मैसेज, जब आप सबमिट करते हैं उस वक्त आपके पास एप्लीकेशन डाउनलोड का ऑप्शन नहीं होता। उसके बाद क्या करना है, सिंपली आप एप्लीकेशन PPSC की वेबसाइट ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद सिंपली आपने डायरेक्टली apply online के थर्ड नंबर पे आपके पास आ जाता है प्रिंट एप्लीकेशन। इन केस अगर आप जब एप्लीकेशन सबमिट कर देते हैं तो यहाँ पे प्रिंट एप्लीकेशन पे आपने क्लिक करना है सिंपली, ठीक है जी। यहाँ पे आपने क्लिक करना है तो ये ओपन हो जाएगा, ठीक है जी। यहाँ पे जैसे ही आप ओपन, अब आपने यहाँ पे क्या करना है, फर्स्ट वन आपके पास जी ऑप्शन है C N E C number का, सेम अपने C N E C number लगाना है, फिर अपने एप्लीकेशन नंबर लगाना है, लास्ट में आपने लगाना है टोकन नंबर। तो जैसे आप एप्लीकेशन और टोकन नंबर लगाएंगे, प्रिंट एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको पीडीएफ फॉर्म मिल जाएगी। जिस तरह से अभी हमने ये सिंपली उस पर क्लिक किया था तो यहाँ पे हमें पीडीएफ फॉर्म में ये फॉर्म मिल गया था। अब इसी तरह से आपके पास ओपन हो जाएगा, आपने सिंपली प्रिंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है सेव एज पीडीएफ का, सेव एज पीडीएफ पे आपने क्लिक करना है। उसके बाद सिंपली सेव पे क्लिक करेंगे। जैसे आप सेव के पास ओपन हो जाए, अगर डाउनलोड का ऑप्शन हो तो यहाँ से आपने वो सिलेक्ट करना है डेस्कटॉप। डेस्कटॉप पे क्लिक करने के बाद सेव करेंगे तो ये आपकी मोबाइल की डेस्कटॉप या आपकी गैलरी में या आपके लैपटॉप की डेस्कटॉप पे ये सेव हो जाएगा। उसके बाद ये आपके पास क्या करना है, जब आप प्रिंट एप्लीकेशन कर लेते हैं तो उसके बाद ये आपके पास आ जाता है जी प्रिंट इंटरव्यू call letter, ठीक है जी। अब जब आप टेस्ट दे आते हैं, टेस्ट में आप पास हो जाते हैं, फिर अगर आप रिजल्ट कार्ड इसका चेक करना चाहते हैं, सॉरी इसकी इंटरव्यू call letter, इसकी स्लिप डाउनलोड करना चाहते हैं, तो सिंपली आप इस पे क्लिक करेंगे प्रिंट इंटरव्यू call letter पे। उसके बाद यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन है, यहाँ पे अपने C N E C number लगाना है, ठीक है जी, फर्स्ट वन पे। उसके बाद आपने पोस्ट सिलेक्ट करनी है कि किस पोस्ट का आपका इंटरव्यू होना है। वो सिलेक्ट करने के बाद आप सिंपली सबमिट करेंगे तो यहाँ पे आपको उसकी भी स्लिप मिल जाएगी। उसके बाद ये आ जाता है हमारे पास, उसके बाद ये हमारे पास हम होम में क्लिक करते हैं। उसके बाद ये आ जाता है एडमिशन लेटर, इस जिसको हम रोल नंबर स्लिप भी कह सकते हैं इस जगह पे। इसका क्या मतलब है, यहाँ पे आपने सिंपली क्या करना होता है, ठीक है जी, इस जगह पे आपको मिल जाता है जी प्रिंट एडमिशन लेटर, जिसको हम रोल नंबर स्लिप भी कहते हैं। इसको डाउनलोड करने के लिए सिंपली आपने प्रिंट एडमिशन लेटर पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद, ठीक है जी, I have read and understood this पे आपने क्लिक करना है, ठीक है जी। उसके बाद आपने क्या करना है जी, यहाँ पे आपके पास ऑप्शन हो जाते हैं जी, यहाँ पे मिसाल के तौर पर दो अब आपके पास ऑप्शन है। फर्स्ट वन है इंटर your C N E C इस जगह पे, सेकंड वन है सिलेक्ट your post, आपने अपने सी एन ई सी लगाना है और अपनी पोस्ट सिलेक्ट करनी है। सिलेक्ट करने के बाद सबमिट करेंगे, सबमिट करने के बाद यहाँ पे आपको रोल नंबर स्लिप भी मिल जाएगी। उसके बाद जी हम आ जाते हैं जी होम पे दोबारा। होम पे आने के बाद यहाँ पे डीएमसी मैंने ऑलरेडी बता दिया है। उसके बाद अगर आप, ठीक है जी, पीएमसी का रिजल्ट चेक करना चाहते हैं इंटरव्यू के बाद, ठीक है जी, क्या इंटरव्यू के बाद इस जगह पे सिंपली आपने इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपने अपना टोकन नंबर, यहाँ पे सी एन ई सी नंबर, इधर आपने टोकन नंबर लगाना है। चेक your record पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको रिकॉर्ड मिल जाएगा, जिसको हम प्रिजन मैनेजमेंट सर्विस कहते हैं, जो कि सेवनटीन स्केल की पोस्ट होती है। इसके बाद आपने क्या करना जी, उसके बाद आपके पास ऑप्शन आता है जी रीचेकिंग फ़ी पेमेंट, या अगर आप कोई रीचेकिंग फ़ी पेमेंट यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है जी। उसके बाद आप आ जाता है जी रजिस्टर्ड कंप्लेंट। कोई भी कंप्लेंट रिलेटेड टू PPSC अगर आपने करनी है तो इस जगह पे आपने सिंपली रजिस्टर्ड कंप्लेंट पे आपने क्लिक करना है। तो जैसे आप रजिस्टर्ड कंप्लेंट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अगर आपने ऑलरेडी कोई एप्लीकेशन सबमिट की हुई है रिलेटेड टू कंप्लेंट, ठीक है जी, तो यहाँ पे आप अपनी कंप्लेंट ट्रैक भी कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर नहीं है तो सिंपली आपने नो पे क्लिक करना है। तो जैसे आप नो पे क्लिक करेंगे तो ये इसका फॉर्म ओपन हो जाएगा, प्लीज़ रजिस्टर योरसेल्फ। तो आपने यहाँ पे तमाम तरह डाटा फिलअप करना है रिलेटेड टू कंप्लेंट के थ्रू। यहाँ पे देखें जी, इसके बाद कंप्लेंट आपने फिलअप कर दी। उसके बाद जी आपने दोबारा होम पे आ जाना है। उसके बाद अगर फर्दर प्रोसीजर के बारे में बात करता चलूँ तो यहाँ पे देखें जी कुछ और चीज़ें जो मैं आपको बता दूँ। यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट आपने पढ़ लिया, एडवर्टाइजमेंट के बाद यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट भी पढ़ दिए। उसके बाद आ जाती है जी फैसिलिटेशन डेस्क, यहाँ पे इसको अब यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल आपके पास है राइट टू इंफॉर्मेशन, उसके बाद कॉन्टैक्ट डिटेल्स, उसके बाद आ जाती है how to apply, उसके बाद ये आता है how to deposit fee online, कि आप अपनी एप्लीकेशन की फ़ी ऑनलाइन कैसे पे करेंगे, how to pay online rechecking fee, अगर कोई आप किसी पोस्ट के रिजल्ट से, ठीक है जी, उसको आप रीचेकिंग करवाना चाहते हैं रिजल्ट कार्ड को, तो यहाँ पे उसकी पेमेंट किस तरह करेंगे। उसके बाद कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है रिलेटेड टू PPSC के बारे में, यहाँ पे वो भी आपको मिल जाते हैं। फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन की डिटेल भी यहाँ पे आपको मिल जाती है। मिसाल के तौर पर अभी हम इसकी करते हैं जी, आपने इसकी डिपॉजिट फ़ी ऑनलाइन किस तरह करनी है, इस पे आपने क्लिक करना है, ठीक है जी। सिंपली यहाँ पे हमने क्लिक किया तो यहाँ पे इसका कम्प्लीटली वीडियो प्रोसीजर मिल जाता है कि आपने अप्लाई किस तरह करना है, इसका लिंक चैनल ओपन हो जाता है। उसके अलावा अब मैं आपको चलान के तरीके बताता हूँ और एप्लीकेशन का तरीका बताऊँगा कि आपने एप्लीकेशन किस तरह सबमिट करनी है। सिंपली आपने क्या करना है, यहाँ पे apply online first one, इस पे आपने क्लिक कर लेना है एक मरतबा। तो जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे, ठीक है जी, यहाँ पे आपको स्टेप्स मिल जाते हैं कुछ। यहाँ पे आ जाता है जी how to apply online step by step, important instruction apply online. उसके बाद फोटोग्राफ और सी एन आई सी अपलोड करने की रिक्वायरमेंट्स क्या है, ऑनलाइन डिपॉजिट फ़ी आपने किस तरह करनी है, ठीक है जी। Video regarding online deposit fee अगर देखना चाहते हैं तो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब आपने सिंपली क्या करना है, मिसाल के तौर पर मैं आपको पहले बताता हूँ आपने अप्लाई किस तरह करनी है। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे जैसे ही ओपन हो जाए आपने I have read and understood this पे क्लिक करना है। उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे आपको डिफरेंट टाइप ऑफ पोस्ट मिल जाती हैं, ठीक है जी। अगर इसके नेक्स्ट जाना है तो यहाँ पे टू पे क्लिक करेंगे या थ्री पे क्लिक करेंगे, तमाम तो जो पोस्ट होंगे रिलेटेड, या नेक्स्ट करते जाएंगे तो पोस्ट आती जाएंगे।
मिसाल के तौर पर अब आप अप्लाई करना चाहते हैं Intelligence Officer पर, जिसकी चलान फीस है 600, पंजाब पुलिस डिपार्टमेंट है स्पेशल ब्रांच का, ठीक है जी। लास्ट डेट टू अप्लाई 18/3/2024, इसकी इशू डेट है 3/3/2024। इसी तरह से ये इसी तरह से हर पोस्ट की हर चीज़ डिटेल मिल जाती है। अब अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहते हैं, सिंपली आपने Intelligence Officer पे क्लिक करना है। तो जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इसकी डिटेल जो होगी ना रिलेटेड टू जॉब, आपको तमाम तर चीज़ें मिल जाएंगी। मिसाल के तौर पर इसकी टोटल पोस्ट कितनी है 43, पोस्ट फॉर वुमेन कितनी है 15, स्पेशल पर्सन के लिए 3, मिनॉरिटीज़ के लिए 2, स्केल्स कितना है 14, इसमें एज रिक्वायरमेंट्स क्या है 14 तक, फीमेल्स के लिए 43 तक, उसके अलावा male, male female and transgender apply कर सकते हैं। पोस्ट की जगह का होगी एनी, एनी वेयर इन पंजाब, मतलब कि पंजाब की किसी जगह भी आपकी पोस्टिंग हो सकती है। उसके बाद आपने सिंपली क्या करना है, प्रोसीड पे क्लिक करना है। तो जैसे आप प्रोसीड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आई कंफर्म दैट पे क्लिक करना है, ठीक है जी। अब यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ जी मैनुअल तरीका कि आपने किस तरह करनी है। स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर पे आप मैं क्लिक करता हूँ, आपको तरीका बताता हूँ कि आपने अप्लाई किस तरह करनी है, ठीक है जी। अब यहाँ पे देखें जी, जैसे ही आपके पास PPSC की वेबसाइट ओपन हो जाए, आप apply online पे क्लिक करना है, ठीक है जी। उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे उसके बाद आपके पास आ जाता है जी यहाँ पे पोस्ट्स, जिस भी पोस्ट पे आपने अप्लाई करना है यहाँ से उसी पोस्ट को आपने सिलेक्ट करना है। पोस्ट को सिलेक्ट कर लिया, सिलेक्ट करने के बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे आपके पास नेक्स्ट स्टेप आ जाएगा ये पोस्ट की डिटेल। यहाँ पे पोस्ट की डिटेल पढ़ ली, पढ़ लेने के बाद आपने प्रोसीड पे क्लिक करना है, ठीक है जी। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद आपने थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है, तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शन आ जाता है जी अपना सी एन ए सी नाम पे लगाएं। एक मरतबा लगा के आपने दोबारा कंफर्म करके दोबारा यहाँ पे सी एन ए सी लगा के आपने सिंपली प्रोसीड पे करना है। हर स्टेप जो भी आपने फिलअप करना है उसके बाद आपने सिंपली प्रोसीड पे क्लिक करना होता है। उसके बाद आ जाता है जी आपके पास, जैसे आप प्रोसीड पे करते हैं तो यहाँ पे ये ऑप्शन आ जाता है आपका कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन का, यहाँ पे कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन। फिर आपने लगाना होता है अपना ईमेल, फिर आपको लगाना पड़ता है अपना मोबाइल नंबर। मोबाइल लगाने के बाद आप प्रोसीड करेंगे, प्रोसीड करने के बाद आपको पूछेगा वेरीफाई करो, वेरीफाई करने के बाद आपके पास नेक्स्ट स्टेप आ जाएगा। यहाँ पे देखिए जो कि मैंने आपको बताया, जैसे आप C N S C phone number put करेंगे तो यहाँ पे आपको कहेगा वेरीफाई पे क्लिक करो, आपने वेरीफाई करना। इन केस अगर आपका ईमेल या फ़ोन नंबर गलत पुट हो गया तो उसी टाइम आप उसको एडिट कर सकते हैं। उसके बाद जी क्या है, यहाँ पे सिंपली उसके बाद जैसे ही प्रोसीड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके पास आ जाता है जी उसकी डिटेल, जिसको हम पर्सनल डिटेल्स कहते हैं, ठीक है जी। मिसाल के तौर पर अब मैं इसको थोड़ा सा जूम कर देता हूँ जी, यहाँ पे हम इसका जूम कर देते हैं इसको, क्योंकि आप ताकि आपको क्लियरली विजिबल हो सके। तो यहाँ पे देखिए जी हम इसको कर लेते हैं जूम।
तो ये हमारे पास जी ओपन हो गया है। अब यहाँ पे आपकी डिटेल होती है पर्सनल, तो यहाँ पे फर्स्ट वन आपने क्या करना है, यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट करना है, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ आपको बतानी पड़ती है, फिर आपको गवर्नमेंट पोस्ट है या नहीं वो बतानी है। उसके बाद आपने थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे जब आप इसको नो कर देंगे तो एक्सपीरियंस पुट करने की ज़रूरत नहीं पड़नी। उसके बाद आपके पास नेक्स्ट स्टेप आ जाता है पर्सनल इन्फॉर्मेशन का, जैसे आप प्रोसीड करते हैं। उसके बाद यहाँ पे अपना नेम लिखना होता है आपने, फिर अपना रिलीजन बताना होता है, फिर आपको नेम ऑफ रिलीजन बताना होता है, फिर सी एन आई सी की एक्सपायरी डेट बतानी है, फिर आपने यहाँ पे पोस्टल एड्रेस बताना है, फिर अपना कॉन्टैक्ट नंबर बताना है, फिर मोबाइल नंबर, उसके बाद आपने ईमेल, उसी ईमेल के बाद आपको देना पड़ता है फादर नेम, ठीक है जी। उसके बाद आपके पास जी आ जाता है, थोड़ा सा हम नीचे स्क्रॉल कर लें तो यहाँ पे फ़ी पेमेंट का ऑप्शन, तो जी यहाँ पे आपको मिलता है P S I D number, ठीक है जी, जो आपने यहाँ से कॉपी करना है, यहाँ से देख लेना। देख लेने के बाद आपने अपना जैज़ कैश ओपन करना है। तो जैसे ही आप जैज़ कैश को ओपन करते हैं, ओपन करने के बाद इसके बाद आपने थोड़ा सा जैसे नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपके पास ऑप्शन होता है गवर्नमेंट पेमेंट्स का। आपने क्या करना होता है, वहाँ पे गवर्नमेंट पेमेंट्स पे क्लिक करना होता है, ठीक है जी। जैसे ही आप गवर्नमेंट पेमेंट्स पे जैसे नीचे स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करने के बाद आपके पास किस पोर्शन पे होगा वो पोर्शन मैं आपको बता देता हूँ किस पोर्शन पे आपने क्या क्लिक करना है, ठीक है जी। अब आपके पास जो थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे ना, वहाँ पे लिखा होता है गवर्नमेंट पेमेंट्स का ऑप्शन, जहाँ पे government payments first one link आपको मिल जाता है, उस पर आपने क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद आपके पास ओपन, आपने सर्च बार पे लिखना है G O P B, government of Punjab automatically आगे लिखा होगा, उस पर आपने क्लिक करके यही P S I D number पर पुट करके आपने अपनी चालान की फीस पे कर देनी है। पे करने के बाद आपके पास स्टेप्स जो ओपन हो जाएगा ये हो जाएगा। अब इसमें आपने क्या करना है, किस तरह करना है, अपनी पिक्चर अपलोड करनी है और सी एन आई सी अपलोड करना है। इसका साइज़ होता है जी ट्वेंटी फाइव के बी। अब आपने ट्वेंटी फाइव के बी की किस तरह ऐड अप करनी है, ऐड करने के लिए सिंपली मिसाल के तौर पर मैं यहाँ पे लिखता हूँ इमेज बिलो ट्वेंटी थर्टी के बी, इसको आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको डिफरेंट टाइप्स ऑफ लिंक्स मिल जाते हैं रिसाइज करने के। अब मिसाल के तौर पर अब यहाँ पे कंप्रेस इमेज जेपीजी या इमेज रिसाइजर, जिस पे भी आप क्लिक करना चाहें। मिसाल के तौर पर इमेज रिसाइजर पे मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका ऑप्शन मिल जाता है जी, इस जगह पे देखिए जी सिलेक्ट फाइल, आपने इस पे क्लिक करना है। सिलेक्ट फाइल जैसे करेंगे आपका कंप्यूटर की जो डेस्कटॉप होगी ओपन हो जाएगी। अगर नहीं ओपन तो यहाँ पे यहाँ से आप पढ़ के सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद मिसाल के तौर पर ये मेरी इमेज है Muhammad Perwaiz की, यहाँ पे मैं इसकी प्रॉपर्टीज़ आपको बता दूँ। यहाँ पे इसका ट्वेंटी के बी साइज़ है, तो मैं यहाँ पे मैक्सिमम साइज़ की, जैसे कि PPSC का मेरे पास बना हुआ है ऑलरेडी थंबनेल, इसका साइज़ है देखिए जी दो सौ चार के बी, इसका मैं तीन ती, तीस के बी बनाना चाहूँगा। इसको सिलेक्ट किया, ओपन पे क्लिक करना है। ओपन पे क्लिक करने के बाद आपने कुछ भी नहीं करना, ठीक है जी। ये देखिए जी मैंने अपनी एडिट थंबनेल बनाई हुई है। सिंपली आपने नेक्स्ट डाउनलोड पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट डाउनलोड पे क्लिक करने के बाद ठीक है जी ऑटोमेटिकली ये डाउनलोड हो गया। तो डाउनलोड हो गया तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, देखिए जी पॉइंट थ्री के बी इसका साइज़ है। अब इसको मैं इजीली अपलोड कर सकता हूँ। PPSC की चलान भी अपलोड करना चाहूँ तो अपलोड कर सकता हूँ, पिक्चर अपलोड करना चाहूँ या सी एन एस सी अपलोड करना चाहूँ, इसी तरह से मैं इसको अपलोड कर सकता हूँ। उसके बाद ये आ जाते हैं हम दोबारा इसी जगह पे, ये अपलोड कर दी। अपलोड करने के बाद आपके पास आ जाता है जी क्वालिफिकेशन का डाटा। अब यहाँ पे देखिए जी क्वालिफिकेशन का डाटा आपके पास ओपन हो गया। यहाँ पे देखें जी, मैं यहाँ से शुरू करके बताता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे अपनी आपने डिग्री बतानी है, मैट्रिक से स्टार्ट करके हायर तक। पहले मैट्रिक, फिर उसका बोर्ड, जैसे कि डीजी का मुल्तान जो भी हो गया। अगर आपका बोर्ड यहाँ पे मेंशन नहीं है, आपने अदर पे क्लिक करके यहाँ पे अपना बोर्ड मेंशन कर देना है। उसके बाद आपके पास आ जाता है जी मेजर सब्जेक्ट। अगर आपकी साइंस है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, आर्ट्स, वो बतानी है। उसके बाद आपके पास रिजल्ट डिक्लेयर डेट, जो कि आपके रिजल्ट कार्ड के लास्ट पे लिखी हो जाती है, रिजल्ट डिक्लेयर्ड ऑन, उसकी डिटेल लिखनी है। फिर आपका जो मैट्रिक का एनुअल होता है, एनुअल ऑटोमेटिकली सिलेक्टेड है। उसके बाद अपनी टोटल मार्क्स, ऑब्टेन मार्क्स, उसके बाद उसकी डिवीजन बतानी है कि उसकी डिवीजन क्या है। उसके बाद सिंपली आपने क्या करना होता है, ऐड अनदर एजुकेशन पे क्लिक करना है। सिंपली वेरीफाई नहीं करना, ऐड अनदर पे। जैसे ही आप ऐड अनदर पे क्लिक करेंगे तो आपके पास अगेन नेक्स्ट पोर्शन ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देखिए जैसे कि आप ऐड अनदर पे क्लिक करेंगे तो मैट्रिक का यहाँ पे जैसे कि आपको शो हो रहा है, ऑटोमेटिकली एक मरतबा ये शो हो जाएगा। उसके बाद अगेन आपने इसी जगह पे, ठीक है जी, यहाँ पे दोबारा आपने इंटरमीडिएट सेलेक्ट करना है, फिर बोर्ड, फिर मेजर सब्जेक्ट, फिर रिजल्ट डिक्लेयर डेट, सेम उसी तरह से। उसके बाद ऐड अनदर पे क्लिक करना है, एफ एस सी I D होगी। उसके बाद थर्ड आपने क्या करना है, बैचलर की डिग्री ऐड करनी है। यहाँ से बैचलर डिग्री यहाँ पे मेंशन करनी है। उसके बाद यहाँ पे अपना बोर्ड बताना है, यूनिवर्सिटी का नेम सेलेक्ट करना है। सेम उसी तरह से ये फॉर्म फिलअप करने के बाद आपने ऐड अनदर एजुकेशन पे करना है, कर दिया। उसके बाद ब्लैंक शीट फिर आपको कुछ इस तरह से मिल जाएगी, यहाँ पे इसी तरह से ब्लैक, कुछ भी सिलेक्ट नहीं होगा। अब आपने क्या करना है, सिंपली वेरीफाई पे क्लिक करना है। वेरीफाई क्लिक करने के बाद आपके पास जो नेक्स्ट स्टेप हो जाएगा प्रोसीड का। प्रोसीड करने के बाद अगर आपके पास कोई सर्विस रिकॉर्ड है गवर्नमेंट जॉब का, वो ऐड करना है। प्राइवेट आप इसमें ऐड नहीं कर सकते, सिंपली सिर्फ आप गवर्नमेंट का एक्सपीरियंस ही ऐड कर सकते हैं। उसके बाद अगर नहीं है तो आपने इसको स्किप करने के बाद सिंपली आपके पास लास्ट ऑप्शन आ जाता है जी इस इस तरह से सबमिट एप्लीकेशन का। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो जैसे सबमिट होगी आपके गिवन ईमेल पे, फ़ोन नंबर पे आपको टोकन नंबर और एप्लीकेशन नंबर फॉरवर्ड किया जाता है, जिसको आप यूज़ कर सकते हैं एप्लीकेशन एडिट करने के लिए, एप्लीकेशन को प्रिंट करने के लिए, मतलब कि कोई भी PPSC के रिलेटेड कोई चीज़ की एडिटिंग करनी हो, कोई भी चीज़ या मसला मसाइल चेक करना हो तो आप इस एप्लीकेशन नंबर और टोकन को इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है जी, ये है इसमें अप्लाई करने का तरीका। ठीक है जी, उसके बाद अगर हम बात करें होम पे आने के बाद, ठीक है जी, उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे देखें जी एप्लीकेशन के बाद अगर आप फीडबैक देख देना चाहते हैं, ठीक है जी, तो वो भी यहाँ पे आप फीडबैक भी देना चाहें तो दे सकते हैं। ठीक है जी, तो ये है इसमें कंप्लीट PPSC के रिलेटेड इंफॉर्मेशन जो आपको ज़रूरत पड़ती है, जैसे अपकमिंग जॉब की होगी, प्रिंट एप्लीकेशन किस तरह डाउनलोड करनी है, एडिट किस तरह करनी होती है, कॉल लेटर किस तरह रिसीव करना होता है, रोल नंबर सेव किस तरह डाउनलोड करनी होती है, डिटेल मार्कशीट किस तरह देखनी होती है। तो इस वीडियो में आपको तमाम तर चीज़ें बताई गई हैं।
इसके अलावा भी अगर आपको कोई समझ नहीं आती तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं, इंशाल्लाह वहाँ पे भी आपको अगेन जिस चीज़ का भी मसला होगा आपको रिस्पॉन्स किया जाएगा।